क्या Mobile Phone परचेज करने पे ITC ले पाएंगे या नहीं ले पाएंगे, क्योंकि Mobile Phone ही एक ऐसा असेट्स है जो रेगुलर बिजनेस में यूज आता है और रेगुलर ही पर्सनल यूज में इक्विवेलेंट आता है। तो इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न रहता है कि ITC मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी। आज हम इस वीडियो में इसी कन्फ्यूज़न को दूर करेंगे, इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। ITC लेने के लिए बहुत सी कंडीशंस होती हैं, उनको फुलफिल करने के बाद ही किसी असेट्स या किसी इनपुट गुड्स या सर्विसेज की ITC ले पाते हैं। वो कुछ जनरल सी कंडीशंस हैं, वो फुलफिल होती हैं तो अपन ITC ले पाएंगे। तो अपन आज इसमें देखेंगे कि Mobile Phone पे वो कंडीशन लगती हैं या नहीं लगती हैं। तो यदि लगती हैं तो ITC अपने को मिल जाएगी और कंडीशन को फुलफिल नहीं हो रही है तो अपने को ITC नहीं मिलेगी। तो पहली कंडीशन क्या होती है कि ITC लेने के लिए GST में रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। यदि GST में रजिस्ट्रेशन नहीं है तो अपने पास ITC लेने का कोई चांस नहीं है। उसके अलावा जो भी गुड्स और सर्विसेज या एसेट्स जो ली है वो Business Purpose के लिए काम में आनी चाहिए और जितना असेट्स या जो गुड्स या इनपुट सर्विस ली है वो यदि टैक्सेबल सप्लाई के अगेंस्ट में काम में है उसी की पोर्शन में ITC ले पाएंगे। तो अपन Mobile Phone के केस में देखते हैं कि ये Business Purpose के लिए काम में आता है या पर्सनल पर्पज़ के लिए। बेसिकली देखा जाए तो Mobile Phone दोनों काम में आता है। बिजनेसमैन क्या करता है, अपनी बिजनेस कॉल्स के लिए भी यूज़ करता है और पर्सनल कॉल के लिए भी यूज़ करता है। तो डिपार्टमेंट ने अभी तक इसके बारे में कोई स्पेशल सर्कुलर नोटिफिकेशन नहीं निकाला है कि Mobile Phone की ITC ले सकते हैं या नहीं ले सकते। तो इसमें यह है कि अपन ये देखेंगे कि Mobile Phone अपने लिया है वो रीज़नेबल अमाउंट का लिया है, रीज़नेबल क्वांटिटी लिया है, जितना बिजनेस पे अपने का बेसिकली रिक्वायरमेंट है। ये नहीं कि आपका बिजनेस का बेनिफिट प्रॉफिट ही हो रहा है एक दो लाख रुपए साल का और आप एक लाख रुपए के सालाना IPhone ले रहे हो तो वो रीज़नेबल नहीं होगा। या आपके पास आप खुद अकेले हो और आप तीन चार फ़ोन सालाना ले रहे हो, वो भी ITC नहीं ले सकते। तो इस प्रकार ये होता है कि इसमें केस टू केस डिपेंड करता है कि अपने को ITC मिलेगी या नहीं मिलेगी। जनरली क्या होता है, इनपुट लेते हैं और मिल जाती है, तो अपन रीजनेबल खरीदेंगे और बाकी कंडीशंस फुलफिल होंगी तो अपन ले पाएंगे। बाकी कंडीशन क्या रहेंगी कि जो भी आपने मोबाइल परचेज किया उसका इनवॉइस अपने पास होना चाहिए और जो जिससे परचेज किया उसने अपनी G S T R one में दिखा दिया हो और जी एस टी आर अपनी टू बी में शो हो गया हो और अपने पास मोबाइल आ गया हो। और यदि अपन ने जैसे लोट में तो मोबाइल आता नहीं तो ये लोट वाला केस तो अपने इस पर लगेगा नहीं। दूसरा अपन ने मोबाइल परचेज किया उसकी 180 डेज़ में पेमेंट कर दी हो, यदि नहीं की है तो यदि ITC ले ली तो अपने को रिवर्स करनी पड़ेगी। और यदि अपने बिजनेस में इस पे ITC वाले कंपोनेंट पे डेप्रिसिएशन क्लेम कर लिया तो ITC नहीं मिलेगी। दूसरी ITC लेने का टाइम लिमिट रहता है कि जैसे इस साल में परचेज किया तो अगले साल की सितंबर की रिटर्न या उस साल इस साल की एनुअल रिटर्न में से पहले जो भी गई है उस तक ही ले पाएंगे, उसके बाद में नहीं ले पाएंगे। और ITC on mobile block credit में नहीं आता, तो ये कंडीशन भी फुलफिल हो रही है। इसका कहने का मतलब है जनरली अपन रीजनेबल केसेस होंगे तो ITC मोबाइल पे ले पाएंगे। बस शर्तों का ये ध्यान रखना है कि दूसरी एक तो रीजनेबल अमाउंट का होना चाहिए, एक रीजनेबल क्वांटिटी होनी चाहिए कि जितने अपन ये नहीं अपन अड़ोसी पड़ोसी रिश्तेदारों के मोबाइल परचेज अपने GST पे करने लगे और इनपुट लेने लगे, क्योंकि डिपार्टमेंट कभी ना कभी आपको नोटिस ज़रूर भेजेगा। तो ध्यान रहे ITC तभी लें जब आप खुद परचेज कर रहे हो और आप अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग ही परचेज कर रहे हो और रीजनेबल अमाउंट में और रीजनेबल क्वांटिटी में कर रहे हो, तभी ITC ले। वैसे ITC जनरली मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है यदि आप कंडीशन फुलफिल करते हो तो। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।